क्या आपको पता है मैं हूँ कौन? I am the real Doraemon. आज सारे एक एक करके गैजेट निकाले जाएंगे। जैसे अभी हमने कैमरा निकाला है दोस्तों, पॉकेट में से एक एक करके क्या निकालेंगे। हमने पूरा एक ही बार में सारा सामान भाई इसी में चिपक गई है वो। मजाक के बाद साइड में हमने बहुत ही अजीबोगरीब gadgets ट्राई कर रखे हैं और इस वाली वीडियो में हमने कुछ और इकट्ठा करें, कुछ छोटे से हैं कुछ बड़े बड़े, बट लॉकडाउन अटके तो हमने सोचा सारी दिखा दी जाए। सबसे पहले हमारी लिस्ट पे ये एक इलेक्ट्रिक इरेजर है। हम सबको अपनी गलतियां मिटाने के लिए कुछ चाहिए, हम अपनी गलतियों से आर्ट बनाएंगे। ये पेंसिल रगड़ दी, इस इरेजर से ड्रॉइंग करी जाएगी। अब असली टाइम आ गया इसको ऑन करने का। 1 2 3, चल नहीं रहा, ये क्या होगा, सारे सपने तोड़ दिए। <laughs> ओ, हम सेल डालना भूल गए थे। ओ गुदगुदी हो रही है। ये बेसिकली रोटेट करते हैं, इससे हम ड्राइंग करेंगे। सबसे पहले हम बनाएंगे पहाड़। वो मस्त लग रहा है। आउट ऑफ कंट्रोल चला गया था। वाह, क्या हाई क्लास पेंटिंग बनाई, वो भी इरेजर। इसमें ना आवाज आती है इतनी तेज, इतनी तेज घूम रहा होता है, इससे ट्रिमिंग भी कर सकते हैं। <laughs> ये वो अंकल जी जिनकी हम ट्रिमिंग करेंगे, वॉल्वरिन बना देगा। Tech burner सलून भी जल्दी आने वाला है। टेक्नोलॉजी दोस्तों आलसी लोग ही बनाते हैं, या किसी को रबर उठा के घिसने वाला साथ उसने, वाह। बट पता है इरेजर वाली फील नहीं आ रही, इसके अंदर पेंसिल नहीं घुसा सकते या फिर अपना नाम भी नहीं लिख सकते। ये हमने काफी इंटरेस्टिंग सी ड्राइंग बनाई थी, इसको देखते हैं मिटा पाता है कि नहीं। ओ ये तो मिट्टी नहीं रही भाई, ओ क्योंकि ये ड्राइंग नहीं है दोस्तों। ये हमारा नेक्स्ट गैजेट है। आप में से काफी सारे लोगों ने सुना होगा, बट काफी सारे ऐसे लोग हैं जिनको नहीं पता है। ये वाला पढ़ने के लिए एक टैबलेट जैसा है, बट डिफरेंस ये है कि इसकी स्क्रीन एक्चुअल पेपर जैसे काम करता है वैसे ये भी काम करती है। ये एक डिजिटल इंक बेस्ड स्क्रीन है। इसमें अगर जैसे मैं नीचे या ऊपर स्क्रॉल करूं तो जितनी भी इंक है वो रीअरेंज होती है और एक काफी वियर्ड सा एनिमेशन आता है। पतला सा है, हाथ में कंफर्टेबली पकड़ा जाता है और बैटरी इसकी काफी ज्यादा जलती है क्योंकि इसके डिस्प्ले को चलाने के लिए लाइट भी नहीं होती। पीछे जैसे एलईडी जलती है ना किसी भी डिस्प्ले के अंदर, इसमें उसकी कोई भी जरूरत नहीं। एकदम ऐसा लगता है जैसे आप पेपर पे पढ़ रहे हो। मुझे पसंद आया तो मैंने सोचा आप लोगों से भी शेयर करा जाए। अब आ जाते हैं नेक्स्ट वाले के ऊपर। गर्मी बढ़ती चली जा रही है बट एसी हर जगह नहीं पहुंच पाता। ये वाला एक पोर्टेबल एयर कूलर है और मुझे इसलिए थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगा क्योंकि इसको आप अपने मोबाइल से भी चला सकते हो। ये वाला USB to USB type C converter है, इसके अंदर आप लगा सकते हो इसको यूएसबी को, और इसको किसी भी स्मार्टफोन में जो यूएसबी कंपैटिबल। ये वाला बटन दबाएंगे तो होपफुली अंदर मोटर चलने लगेगी। ओ भाई हवा आ रही है, ये देखो फिर से ऑन करते हैं, हवा आ तो रही है बट इससे बढ़िया मैं किसी अपने दोस्त से फूंक मरवा लूं। काफी डंबल उठा उठा के एक्सरसाइज कर रखी है, बट डंबल बदले में क्या देता, कुछ नहीं। अब एक्सरसाइज इससे करेंगे। इसको अंदर थोड़ा सा ध्यान से देखो, अंदर एक मोटर है, काफी सारे पार्ट्स हैं जो मूव हो रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इसको ऐसे दबाने से इसकी बैटरी चार्ज आती है जिसको आप फिर टॉर्च में ऐसे लाइट बना के यूज कर सकते हो। और खाली एक तरह की एक्सरसाइज, ये चक्री घुमाने वाली भी एक्सरसाइज है। इसमें देखोगे ध्यान से तो एक यूएसबी पोर्ट है। हम इसे काफी केपेबल सा एंड्रॉइड फोन चार्ज करने की कोशिश करेंगे। इसको लगा देंगे इसके अंदर और अब ओ हो गया हो गया हो गया सर, ओ, अभी आया था, अभी आया।
जुकरबर्ग भैया का जादू है सब। आप बोलोगे करंट भी तो मेजर करना पड़ेगा, उसके लिए एक अलग गैजेट है। ये एक यूएसबी टेस्टर है, इसमें दोनों साइड आप देखोगे यूएसबी का ही पोर्ट है और इसके अंदर थोड़ा सा झांकने की कोशिश करोगे काफी चिप वाला सामान रखा हुआ है, बट बेसिकली इससे जो वोल्टेज है जो ट्रांसफर हो रही है वो आप कैलकुलेट कर सकते हो। और खाली वोल्टेज नहीं, और भी काफी सारी चीजें कैप्चर हो जाती है। देखना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा बट भाई स्क्रीन पे कुछ ना कुछ तो दिख रहा है। जिसने देख लिया उसने देख लिया। <laughs> डंबल से एक्सरसाइज करेंगे पसीना निकलेगा, बट चार्जर से एक्सरसाइज करेंगे बिजली निकलेगी। Wow, very efficient conversion of energy. वैसे इसको नॉर्मली भी किसी एक चार्जर में आप लगा के टेस्ट कर सकते हो। जैसे अभी इसमें जूम करके दिखाऊं तो काफी सारी डिटेल्स आ रही है। ये अभी किसी चीज से कनेक्टेड नहीं है तो वोल्टेज नहीं दिखा रहा। अब देखो यहाँ पे वोल्टेज भी दिखा रहा है, ओम्स में करंट भी दिखा रहा है। जिन लोगों ने फिजिक्स पढ़ी है उनको इन सब चीजों में अलग ही मजा आता है। लाइफ में वन चीज very important to remember, every time is very good time. <laughs> हम घड़ी नहीं पहनते बट मैंने सोचा ये स्मार्ट वॉच है, काफी अच्छी सी टेक्नोलॉजी है, इसको भी ट्राई करके देखें। और मेरे को पर्सनली ऐप काफी क्यूट सी लग रही थी। ये भैया जी खड़े हैं अपना बड़े स्मार्ट से, और है काफी स्टैंडर्ड सी, प्लास्टिक का फ्रेम है, सारी चीजें नॉर्मल सी है। और इसको होल्ड करके रखोगे तो काफी सारे वॉच फेसेस हैं, काफी सारे नहीं वैसे वॉच में थोड़े सी हैं, हो सकता है ऐप में जाके आप चेंज कर सको। बट और भी काफी एक्साइटिंग फीचर है जैसे टॉर्च। ओह my God, जग रोशन हो गया है दोस्तों। ये फीचर डाला है, इसका मतलब कोई यूज भी करता हूँ। <laughs> वैसे पहनने में अच्छी सी है, कंफर्टेबल सी है और काफी सारी चीजें जैसे हार्ट रेट, उसका स्लीप मॉनिटर और ये सारी चीजें। और आजकल पूरा टाइम घर पे है तो मैं सोच रहा हूँ भाई अलग अलग घड़ियां ट्राई करके देखे, थोड़ा अपना स्लीप वीप ट्रैक करी जाए। और बिल्कुल मजाक की बात नहीं भाई, घड़ियां आपकी स्लीप काफी अच्छे से ट्रैक कर लेती है। फ्लैश लाइट जलानी है, स्टेप्स ट्रैक करने हैं, उसके स्लीप ट्रैक करनी है, वो हम स्मार्ट वॉचेस से ट्रैक कर रहे हैं। बट टाइम हम अपनी वॉच से देखते हैं दोस्तों। और टाइम क्या हो रहा है, बहुत ही बढ़िया गैजेट दिखाने का टाइम। <laughs> ये वाली चीज काफी सिंपल सी है बट मुझे काफी एक्साइटिंग सी लगी। आप गेस करने की कोशिश करो है क्या। बीच में हल्का सा इसको ऐसे खोल के दिखाता हूँ, इसको देखो स्टैंड पे खड़ा कर दो और पलट दूं तब आपको आइडिया लग जाएगा कि ये क्या है। हरमन कार्डन, जिन लोगों को पता है, एक ऑडियो कंपनी है, काफी तगड़े तगड़े ऑडियो प्रोडक्ट्स बनाते हैं। बट ये खाली एक स्पीकर नहीं है, इसको आप as a Bluetooth adapter, as a power bank और एज अ स्पीकर भी यूज कर सकते हो। बट सबसे पहले गाना बजा के टेस्टिंग करेंगे। अच्छा नहीं है। <laughs> ऑनेस्टली बताऊं आवाज अच्छी है, काफी तेज भी है, बट क्योंकि इतना पतला सा एक स्पीकर है इसके वजह से बेस भाई ऑलमोस्ट ही नील है। मतलब इस वाले गाने में तो पता भी नहीं चल रहा, बट चार्ज भी करके देखना पड़ेगा। यूएसबी केबल एक इस साइड, दूसरी हमारी लग जाएगी। ओ हो रहा है भाई, हो रहा है। ओ बिल्कुल मजाक नहीं, ऑल्दो आवाज डिसेंट है बट मेरे को ये कॉन्सेप्ट काफी तगड़ा लगा। ये काफी सारी ऐसी जगह है जहां मैं पावर बैंक लेके जाता हूँ और एक पोर्टेबल स्पीकर भी अगर साथ में आ जाए, अगर मेरे को स्पीकर नहीं यूज करना तो नहीं करूंगा, एज अ पावर बैंक इसको रखें तो भाई वेरी नाइस कॉन्सेप्ट, हमको पसंद आया तो हमने सोचा आप लोगों को भी दिखा दे जाए। और फिनिश भी काफी तगड़े, पीछे की साइड में लेदर है, साइड में पूरा मेटल फ्रेम है। Nice nice. ये वाला गेस करने की कोशिश करो, साइड में ब्लू कलर का, फ्रंट में एक इसकी टिप है जो पूरी मेटल की है। आप समझ गए दोस्तों, ये वैक्सीन लगा <laughs> मजाक कर रहा, कोई इंजेक्शन नहीं है दोस्तों। ये एक एनग्रेवर है, इसको मैं चला के दिखाता हूँ, देखो एक बार।
मेरे पास वेरी नाइस आइडिया से क्या करेंगे, हम करेंगे ड्राइंग। आवाज सुनी हो भाई, इतनी तेज आवाज है। हमने दोस्तों बना दिया है दिल, बड़ा भी कंप्लीट नहीं हुआ है। ये भाई इतना वियर्ड है। हमने अपनी प्लेट के ऊपर <laughs> जो आशिक लोग पिलर विलर पे करते हैं। दोस्तों आप लोगों में से जितने भी आशिक लोग हैं जिनको पिलरों से बहुत ही ज्यादा प्यार, हम पिलर वाला आइटम ले आए, इस पे अपना प्यार जताएंगे। दोस्तों ये देखिए, ये है असली प्यार, पप्पू लव्स रूपाली। <laughs> ये वैसे डीओ का कैम था। जितने भी आशिक लोग सड़क के पिलरों पे प्यार फैला, कंफ्यूजन हो जाती है यार, कहीं आपने किसी पप्पू के लिए लिखा और कोई और पप्पू आ गया। <laughs> कुछ भी हो सकता है। इरेजर पे पेन तो चल नहीं पा रहा था, बट अब हमारे पास साधन है। ये देखो क्या मस्त लिखा, वाओ। ये एक्चुअल इसके अंदर होता है एनग्रेव हो गया है। अब दोस्तों फाइनल स्टेप रह गया एनग्रेविंग का। नहीं इस पर <laughs> नेक्स्ट है गैजेट, वन ऑफ the मेरा फेवरेट है। वैसे काफी कॉमन है, आप लोगों ने भी सुना होगा, बट ये हैं मोबाइल लेंसेज जिनको आप अडेप्टर के थ्रू लगा सकते हो और इनको यूज करके आप किसी भी स्मार्टफोन के कैमरा को 2 से 3 टाइम बेटर कर सकते हो, क्योंकि आप इन लेंसेज के थ्रू अपने प्राइमरी कैमरा को एक फिश आई लेंस में कन्वर्ट कर सकते हो, जिससे मैं ये वाली फोटो खींच लेता हूँ। उसके अलावा इनके आप थ्रू ही देखो ना तो ऐसा लगता है कि मतलब ऐसे कोई ऑल्टरनेट रियलिटी थी है, जैसे इसके थ्रू मैं देख रहा हूँ मेरे को ऐसा लग रहा है कि वो जो सामने वाला पौधा है वो एक्चुअली टेढ़ा वेढ़ा हो रहा है, बट एक्चुअल में ये खाली एक लेंस ही है। और इन लेंसेज में मेरे को सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग ये वाली क्रिस्टल बॉल सी लगती है, इसमें सब उल्टा दिखता है बट काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है देखने में। 100-200 रुपए की मिल जाती है आपको किसी भी एक आर्टिफैक्ट वाली शॉप के ऊपर। मतलब ऐसी फीलिंग आती है दुनिया को मुट्ठी में कर, मेरे को काफी इंटरेस्टिंग सा लगता है और काफी मजेदार सा लगता है। मैं फोटो वोटो खींचता रहता हूँ, मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखा दूँ। और ये वाला भी काफी इंटरेस्टिंग है, ये एक मोबाइल माइक्रोस्कोप है। ये वाली चीज गेस करने की कोशिश करो है क्या। ये एक्चुअल हमारी टेबल ही है जिसपे हम एंग्रेविंग कर रहे हैं थोड़ी सी। <laughs> और भी चीज देखते ओ भाई, ये एक्चुअल में जूट वाला मैश है। पहले हमने माइक्रोस्कोप भी यूज करके उसे बाल वाल दिखा रखे, बट काफी इंटरेस्टिंग है। सबका सपना होता है तारों को बाय बाय बोलने का, बट उसको सच करने के लिए ऐसी चीजों की जरूरत पड़ सकती है। ये वाली चीज किसी भी स्मार्टफोन को एक वायरलेस चार्जिंग स्मार्टफोन में कन्वर्ट कर देती है। मैं दिखाता हूँ कैसे। ये वाला आईफोन SE है और इसके अंदर ये जो लेटेस्ट एप्पल का वायरलेस चार्जिंग वाला ये बिल्कुल भी नहीं चलने वाला, बट हम चला देंगे। इसमें एक कॉइल होती है जो वायरलेस चार्जिंग के लिए चाहिए रहती है और ये आप फोन के अंदर चार्जिंग पोर्ट में कनेक्ट कर देते हो। इसके बाद जब भी आप अपने फोन को रखोगे, तार नहीं लगाई हुई थी। <laughs> देखो ये मैंने ये लगा रखा है और ये बैक साइड में अभी चार्ज नहीं हो रहा, बट जैसे ही मैं इसको रखूंगा चार्ज होने लगा। भाई दिखने में इतना वियर्ड सा लगता है कि भाई फोन के पीछे पता नहीं क्या अजीब सा लगा रखा है। और ये इतना पतला है कि आप इसको किसी भी केस के अंदर रखोगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि कुछ लगा हुआ है। काफी लोग तो नोट वोट छुपा के रखते हैं <laughs> बट खाली स्मार्टफोन नहीं, आप इसको स्पीकर में लगा सकते हो, स्पीकर वायरलेसली चार्ज हो जाएगा। किंडल में, किसी भी स्मार्टफोन में, किसी भी चीज में, किसी भी अप्लायंस में जिसमें इसका पोर्ट मैच कर जाए, सब कुछ वायरलेसली चार्ज हो मेरे को बेसिकली काफी इंटरेस्टिंग लगा। बेसिकली दोनों जगह कॉइल्स होती हैं, इसके अंदर भी एक कॉइल है, इसके अंदर भी एक कॉइल है, और इन दोनों को जब आप कनेक्ट करते हो तो इससे करंट पास होने लगता है और इस करंट से ये चार्ज हो जाती है जो भी चीज। काफी डिफरेंट टेक्नोलॉजी है, काफी पैसे बचा लिया। हर फोन को वायरलेस चार्जिंग करा जा रहा है, बट वायरलेस की बात कर ही रहे। एक चीज दिखा दूं, आप में से कुछ लोगों को हमारा ये वाला दोस्त याद होगा। ये बेसिकली एंकी कॉस्मो है, एक AI based robot जो बहुत ही मस्त मस्त चीजें करता है। और मैं घर पे अटका था तो मैंने सोचा इसको चला के देखा जाए। कुछ करके देखते हैं, इससे कुछ कराएंगे जैसे गाना बजाते हैं। ओ भाई, इससे ना बात करके देखते हैं। ओ भाई, मेरा नाम बोला इसने। ये बेसिकली एक AI based robot है और हमने इसके ऊपर एक पूरी वीडियो बना रखी है, आप में से काफी ज्यादा लोगों को पसंद आता है। बट मैं जब भी इसको ट्राई करता हूँ मैं भाई काफी ज्यादा एक्साइट हो जाता हूँ, क्योंकि काफी अजीबोगरीब चीजें कर लेता है, देख देख के नाम भी बोलने लगता है। बट काफी सारे gadgets कवर कर दिए इस वाली वीडियो में। होपफुली आपको भी पसंद आया और आया हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और कुछ नहीं भाई बस प्यार फैलाते रहो। हम नेक्स्ट वाली वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।